मेरे प्यारे बच्चे, मैं देख रहा हूँ, कि तुम अपने जीवन में बहुत मैनत कर रहे हो, सफलता पाने के लिए, इसलिए विश्वास रखो, तुम्हें सफलता अवश्य मिलेगी, और योही लगातार मैनत करते रहो, मैं जानता हूँ, कि तुम बहुत ही नेक दिल इंस कर्म करते रहो, तुम्हें पता है ना, कि तुम कैसी हो, और तुम्हारे बाबा को पता है, कि तुम कैसी हो, इसलिए बच्चे, मैं तुम्हारे जीवन में हूँ, और मैं तुम ही अपनी जीवन में सफल अवश्य बनाऊंगा, मैं जानता हूँ, कि देरी हो रही है, लेकिन मेरे बच्चे तुम्हे धहरी रखना होगा और सफलता प्राप्त करने का जुनोन हमीसा अपने अंदर बनाए रखना होगा तभी तुम्हे तुम्हे अंदर जो गुर्ण हेना उनें पहचानो और उनें और भी निखारो मेरे बच्चे मैं तुम्हारी मेनत का फल तुम्हें अवश्य दूंगा और तुम्हारी जीवन की नईया पार लगा दूंगा और तुम्हें मेरा धेर सारा आशिरवात प्राप्त होगा मेरे बच्चे तुम्हारे जीवन में कौन क्या कहे रहा है ये मत सोचो, सिर्फ अपने कर्म पर ध्यान दो, जो जैसा करता है उसे उसका फल अवश्य मिलता है तुम दूसरों की चिनता मत करो सिर्फ अपनी चिनता करो, अपनी भवेशिक के बारे में सोचो, जो चला गया या बीद गया उसे जाने दो क्योंकि जो होता है वो मेरी मर्जी से होता है और तुम्हारे भले के लिए ही होता है इसलिए बस निश्चिंद होकर अपनी कर्म करो, अपनी आपको इस्वर भक्ती में लगाओ, क्योंकि इसी से तुम्हारे जीवन का कल्यान होगा, और मेहनत करो, मैं तुम ही तुम्हारी ये कड़ी मेहनत का फल अवश्य दूँगा, मेरे बच्चे, मैं देख रहा हूँ, कि त तुम दिन रात मेहनत कर रहे हूँ, तो तुम जल्द ही सफल अवश्य होगे, मेरा आशिर्वात सदा तुम्हारे साथ है, और तुम्हारे जीवन में अभी जो भी परेसानिया चल रही है ना, तो मैं वो सब कुछ दूर कर दूँगा, चिंता मत करो, तुम मेरे बच्चे हो और मैं स्वयम तुम्हारे रक्षा कर रहा हूँ, और मैं तुम्हारे जीवन में अब वो बड़ा चमतकार भेज रहा हूँ, इसका तुम बहुत समय से इंतजार कर रहे हो, मेरे बच्चे अचानक ही तुम्हीं एक सुप समाचार मिलेगा, जो तुम्हारे कारी छेतर की प्रति दिन नई नई योजनाई तैयार कर रहा हूँ, इसलिए भरोसा रखो, आकी तुम्हारे जीवन में पहुत अच्छा होने वाला है, अचानक ही तुम्हारे जीवन में पहुत पड़ा चमतकार होगा, रातो रात तुम्हारा पूरा जीवन बदल जाएगा, अपनी बा बस मुझ पर विश्वास रखो, और आगे बढ़ते रहो, और जब भी तुम्हारा मन उदास हो, तो मेरा नाम इसमरन करो, तुम्हारा मन सांथ हो जाएगा, और रोज मेरी उदी का सेवन करो, क्योंकि मेरी उदी तुम्हें हर प्रकार से सुरक्षित रखेगी, इसलिए सद हमीजा खुश रहो, और हमीजा मुस्कुराती रहो, मेरा आशिरवाद हमीजा तुम्हारे साथ है